नमस्कार अध्यापक साथियों, हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा चलाए जा रहे कार्यक्रम Har Ghar Pathshala में दिए गए कंटेंट को हम विद्यार्थियों तक कैसे पहुंचा सकते हैं, इस वीडियो में आपको ये जानकारी दी गई है। ये मैं अपने मोबाइल के माध्यम से बताऊंगा कि हम कैसे कंटेंट को विद्यार्थियों तक शेयर कर सकते हैं। आशा है ये वीडियो आपको मददगार साबित होगा। अब ये फ़ोन पे प्रोसेस शुरू करते हैं। इसके लिए मैं सबसे पहले कोई वेब ब्राउज़र यूज़ करूंगा। यहाँ पे मैं क्रोम वेब ब्राउज़र यूज़ कर रहा हूँ और मैंने क्रोम पे क्लिक किया। उसका जब मेरे को अब वेब एड्रेस टाइप करना है, वेब एड्रेस इसके लिए है education dot H P dot G O V dot in. तो इस education dot H P dot G O V dot in पे मैं क्लिक करता हूँ तो मैं इस वेबसाइट पे पहुँच जाऊँगा। अब ये वेबसाइट खुल चुका है। इस वेबसाइट पे मैं पहले स्क्रॉल करना है मेरे को और ये मेरे को ई लर्निंग का पोर्टल पे पहुंचना है। ई लर्निंग यहाँ पे पहुंच मिल गया है मेरे को। ई लर्निंग पे सबसे ऊपर जो ई लर्निंग फ्रॉम होम है, Har Ghar Pathshala, उसके ऊपर मेरे को क्लिक करना है। अब उसके बाद ये फिर से एक ऑप्शन देगा लर्निंग फ्रॉम होम का, Har Ghar Pathshala का। मेरे को उस लिंक पे क्लिक करना है और ये लिंक मेरे को एक्सटर्नल वेबसाइट पे ले जाने की बात कर रहा है, मेरे को उसके लिए ओके दबाना है। अब उसके बाद ये सारी वेबसाइट रिक्वायर्ड जो है मैं उस पर पहुंच चुका हूं और ये सारी कक्षाओं का यहाँ पे इंफॉर्मेशन है। तो मैं जैसे उदाहरण के लिए क्लास ट्वेल्व यानी कक्षा ट्वेल्व पे क्लिक करता हूँ और जो भी मैं सब्जेक्ट यहाँ से चुन सकता हूँ, तो मैं यहाँ पे फिज़िक्स चुन रहा हूँ। अभी फिज़िक्स का आज का ये अवेलेबल है मटेरियल यहाँ पे, तो ये पिछले दिनों का भी मटेरियल यहाँ पे अवेलेबल रहता है। अब मेरे को करना है ये, बच्चे यहाँ पे इस लिंक पे क्लिक करेंगे कर सक करके और वर्कशीट पे क्लिक करके अपना रिक्वायर्ड जो वीडियो देखना है या वर्कशीट देखना है वो देख सकते हैं। अब मैं बच्चों तक कैसे पहुंचाऊंगा, उसके लिए जहां पे ये वेबसाइट का एड्रेस दिया है मेरे को वहीं पे क्लिक करना है और वहां से मेरे को शेयर का ऑप्शन आ गया। अब मेरे को शेयर कर देना है, तो इसको मैं व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर रहा हूँ और मैं ये मान के चल रहा हूँ कि सभी ज़्यादातर अध्यापक साथियों ने व्हाट्सएप ग्रुप बना रखे हैं अपनी क्लास की बच्चों के। तो मैं जैसे यहाँ पे ten plus two physics classes का ग्रुप बनाया है, मैं उस ग्रुप पे क्लिक कर देता हूँ।
अब बच्चों को साथ में यहाँ पे मैं इंस्ट्रक्शन भी लिख सकता हूँ कि क्लिक ऑन द लिंक. जैसे मैं यहाँ पे ये टाइप कर दिया मैंने, क्लिक ऑन द लिंक, ये भेज दिया। तो और भी कोई मैं इंस्ट्रक्शन देना चाहता हूँ कि जैसे वर्कशीट का आंसर लिखिए या असाइनमेंट तैयार कीजिए, मैं ऐसा इंस्ट्रक्शन भी साथ में दे सकता हूँ और उनको टाइम भी दे सकता हूँ यहाँ पे कितने टाइम के अंदर कंप्लीट करिएगा। तो इस प्रकार बच्चे अब इस लिंक पे डायरेक्टली क्लिक करेंगे तो वो उस वेबसाइट पे डायरेक्टली पहुँच जाएंगे, जहाँ पे उनको फिजिक्स का टेन प्लस टू क्लास का उनको मटेरियल अवेलेबल रहेगा। तो वो उस मटेरियल के ऊपर क्लिक करके उसमें काम को कर सकते हैं। और इसके अलावा वो पिछले दिनों के वीडियो भी यहाँ पर क्लिक देख सकते हैं। जो उन्होंने अगर पिछले वीडियो भी देखना चाहते हैं तो जब से ये वीडियो डल रहे हैं ये तब से पूरे सिलेबस का जो वीडियो उनको अवेलेबल रहेगा। इसके बाद टीचर का अगला काम शुरू होता है। टीचर को अगर शाम को पाँच बजे से पहले उसको इन्फॉर्मेशन भरना होता है तो उसके लिए मैं फिर से यहाँ पे होम पे जा रहा हूँ इस वेबसाइट के। तो यहाँ पे शिक्षकों के लिए एक लिंक बना है तो मैं उस पर क्लिक कर रहा हूँ और वहाँ पे दैनिक मॉनिटरिंग फॉर्म है, तो ये दैनिक मॉनिटरिंग फॉर्म भरना है मेरे को। अब इसमें यहाँ पे ऑप्शन है, बेसिक क्वेश्चंस हैं, अपना नाम आपको यहाँ पे क्लिक करके नाम टाइप कर देना है, फ़ोन नंबर दे देना है और आपको डिस्ट्रिक्ट टाइप करना है। मैं यहाँ पे अच्छे से कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट टाइप कर रहा हूँ। कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट टाइप करने के बाद फिर स्क्रॉल करें नीचे, वहाँ पे जो प्राइमरी एजुकेशन ब्लॉक होते हैं उस ब्लॉक के हिसाब से यहाँ पे स्कूल डिवाइडेड है। तो जैसे यहाँ पे मैंने देहरा ब्लॉक चुन लिया, फिर उसके बाद देहरा ब्लॉक में आने वाले सारे स्कूलों की लिस्ट आ जाएगी। तो यहाँ पे सीनियर सेकेंडरी स्कूल का लिस्ट सबसे नीचे रहेगा। तो मैं सीधा ज़्यादा तेज़ी से स्क्रॉल करके उस सीनियर सेकेंडरी, तो कंसर्न स्कूल जो भी है तो वहाँ पे मैं चुन सकता हूँ। ये अल्फ़ाबेटिकली ये स्कूल के नाम यहाँ पे दिए गए हैं और यहाँ पे मैं अपना जो कंसर्न स्कूल है मैं वहाँ से उसका नाम सेलेक्ट कर सकता हूँ और उसके बाद मैं रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ, फिल कर सकता हूँ। मैंने जैसे ये जी एस एस कथोग यहाँ पे चुन लिया और उसके बाद ये क्लास मेरे को चुनना है, मैंने क्लास इलेवन और ट्वेल्व चुन लिया। उसके बाद मेरे को सब्जेक्ट जो जिस क्लास के लिए मैं डाल रहा हूँ वो चुनना है, जैसे मैंने ये फिज़िक्स चुन लिया। उसके बाद ऑप्शन अब मेरे को आ जाएगा कि मेरे को एनरोलमेंट कितना है क्लास में, वो भरना है। अगला कॉल में मेरे को ये भरना है कि कितने स्टूडेंट जो हैं वो व्हाट्सएप यूज़ कर रहे हैं और उसके बाद बाकी भी इन्फॉर्मेशन पूछी गई है कि जो बच्चे अगर व्हाट्सएप पे नहीं है, अगर हंड्रेड परसेंट हो गए हैं तो आपको ये फिर इन्फॉर्मेशन देने की ज़रूरत नहीं है। फिर आपको सब भी लास्ट ऑप्शन दे, आपको सिर्फ लास्ट ऑप्शन देना है, all student have been enrolled, तो वो उसको आप क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आपने कितने टाइम से कितने टाइम तक बच्चों को डील किया, तो वो भी टाइमिंग की यहाँ अलग अलग ऑप्शन दिए रखे हैं, तो आपको वो कंसर्न्ड ऑप्शन रखना है। और उसके बाद आपने क्या वर्कशीट दिया था या होमवर्क चेक किया था, वो येस या नो करना है। और उसके बाद बच्चों की सहायता करी तो वो भी आपको कितनी संख्या बतानी है बच्चों की। और उसके बाद आपको कंटेंट कैसा लगा, तो अगर बहुत अच्छा लगा है तो आप ये नंबर पाँच दबाएं और ये सबमिट कर दें। और साथ में ये आपको यस बटन दबाना पड़ेगा डिस्क्लेमर के लिए। और आप जैसे ही सबमिट करेंगे आपकी इन्फॉर्मेशन एकदम से सबमिट हो जाएगी। तो ये आपको पाँच बजे से पहले रोज़ करना है। तो आशा है आपको ये सारी जानकारी मिल गई होगी। Thanks for watching.